लेटेस्ट रोजगार समाचारों के लिए हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, DiGi IndiA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और फाइनली भारत सरकार ने डीए 50% कर दिया है। 4% की वृद्धि इस बार डीए में की गई है। पहले 46% डीए था, जो कि 4% की वृद्धि के साथ अब 50% हो गया है। और 50% ये एक खास आंकड़ा है, क्योंकि सेवन पे कमीशन के अनुसार ये ऑलरेडी मेंशन है कि जब भी डीए 50% हो जाएगा तब यहाँ पे बहुत सारे अलाउंसेज जो है वो बढ़ जाएंगे। तो वो कौन-कौन से अलाउंसेज है और वो कितने कितने बढ़ेंगे, इस वीडियो में आपको इस बात की जानकारी दूंगा। और पूरी लिस्ट मेरे पास यहाँ पे है कि कौन-कौन से अलाउंसेज कितने कितने बढ़ेंगे, बहुत लंबी लिस्ट है, तो इस वीडियो में ये सारे अलाउंसेज के बारे में बताऊंगा, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। और साथ ही arrear आपको कितना मिलेगा इन सभी अलाउंसेज का और डीए का जो भी बढ़ा है उसका और एचआरए का, वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको कैलकुलेट करना है। और कुछ लोगों का ये डाउट भी है कि डीए 50% से ज़्यादा होने के बाद में ये अलाउंसेस बढ़ेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, ये मैं क्लियर कर देता हूँ। जब भी डीए 50% हो जाएगा सेवन पे कमीशन के अनुसार, तब ये सारे अलाउंसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। 50% होना चाहिए बस, ऐसा नहीं है कि 50% से ज़्यादा होना चाहिए, 50% ही वह आंकड़ा है जब यहाँ पे ये सारे अलाउंसेस बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी डाउट आपको नहीं रखना है कि 50% से ज़्यादा होगा तब मिलेगा, ऐसा नहीं है। 50% डीए हो चुका है और अब ये जो अलाउंसेज है ये बढ़ जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं कौन-कौन से अलाउंसेज कितने कितने बढ़ेंगे। तो सबसे पहले है एरोनॉटिकल allowance, जो कि अभी है छः सौ पचहत्तर रुपये, जो कि 25% बढ़ेगा, ठीक है। जब भी डीए 50% हो जाएगा तब इसमें 25% का इजाफा हो जाएगा, तो ये जो राशि है वो आपको अब मिलेगी हर महीने। आगे यहाँ पे एयरवर्दीनेस सर्टिफिकेट allowance, ये इतना था जो कि अब 25% बढ़ के इतना और इतना हो जाएगा। एनुअल allowance जो कि 25% के साथ बढ़ेगा, ठीक है, 25% इजाफा इसमें हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट है चिल्ड्रन एजुकेशन allowance, जो कि बाईस सौ पचास रुपये था पर मंथ, वो भी 25% बढ़ेगा और इससे यहाँ पे हो जाएगा अब अट्ठाईस सौ बारह रुपये, ठीक है, पर मंथ, ये पर मंथ है। और इसमें एक, बहुत ही रोचक चीज़ मैं आपको बता दूं, जो डीए है वो बढ़ा है 1 जनवरी 2024 से। तो बहुत सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि जो चिल्ड्रन एजुकेशन allowance है वो 2023-24 सत्र के लिए क्या बढ़ के मिलेगा या वही मिलेगा? तो ऐसा नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ क्लियर। दिसंबर 2023 तक, क्योंकि ये जो चिल्ड्रन एजुकेशन allowance है वो पर मंथ मिलता है, तो दिसंबर 2023 तक जितने भी मंथ काउंट होते हैं आप काउंट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे 9 महीने होते हैं, तो उन 9 महीनों के लिए 2250 मिलेंगे। और जनवरी से यहाँ पे डीए बढ़ गया है 50%, तो सीईए भी बढ़ गया है। और जो जनवरी, फरवरी और मार्च जो होगा इन तीनों मंथ के लिए जो आपको चिल्ड्रन एजुकेशन allowance है वो बढ़ के मिलेगा, यानी कि अट्ठाईस सौ बारह रुपये। तो इन तीन महीनों के लिए अभी इस सत्र में बढ़ेगा, बाकी एज it is रहेगा पिछले साल के लिए, ठीक है। तो ये डाउट क्लियर कर लीजिए। यहाँ पे आपको बढ़ के मिलेगा, लेकिन सिर्फ तीन महीने के लिए बढ़ के मिलेगा, बाकी एज it is मिलेगा। तो ज़्यादा यहाँ पे फ़र्क नहीं देखने को मिलेगा, कुछ यहाँ पे इजाफा जरूर होगा। और जो अगले साल से है वो तो बढ़ के मिलना ही मिलना है। तो ये यहाँ पे डाउट मैं क्लियर करना चाहूँगा, बहुत सारे लोग इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछ रहे थे। आगे यहाँ पे कन्वेयंस allowance, ये यहाँ पे पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। डेपुटेशन ड्यूटी allowance ये भी पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। डिटैचमेंट allowance है पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। जितना भी आपको अभी मिल रहा है उसका पच्चीस परसेंट सीधा बढ़ जाएगा, उसका आप सीधा कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। कोई भी इसमें ज़्यादा यहाँ पे डिटेल्स नहीं है। डिटैचमेंट allowance हो गया, नेशनल हॉलीडे allowance है, ठीक है, ये भी बढ़ जाएगा पच्चीस परसेंट से। लैंग्वेज allowance बढ़ जाएगा पच्चीस परसेंट, पोस्ट ग्रेजुएट allowance बढ़ जाएगा, स्प्लिट ड्यूटी allowance बढ़ जाएगा, एच पी सी ए और पी सी ए बढ़ जाएगा, ठीक है। जिनको ये allowance नहीं मिल रहे थे उनको तो नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं बढ़ेगा, लेकिन जिनको मिल रहे हैं वो यहाँ पे ज़रूर उनके लिए बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे ये लिस्ट ज़रूर देख लीजिए, इसमें आपको मिलने वाला कौन सा allowance है वो यहाँ पे अभी पता लग जाएगा आपको, क्योंकि लिस्ट काफ़ी लंबी है। हाउस रेंट allowance में यहाँ पे इजाफा होगा तीन, दो और एक परसेंट का, ठीक है। अगर अभी आपको सत्ताईस परसेंट मिल रहा है एक्स सिटीज़ में तो यहाँ पे अब तीन परसेंट बढ़ के तीस परसेंट हो जाएगा। और वाई सिटीज़ में अगर आप हो तो अठारह परसेंट मिल रहा होगा और वो बढ़ के अब हो जाएगा बीस परसेंट, दो परसेंट का इजाफा होगा। और जेड सिटीज़ में अगर आप हो तो नौ परसेंट मिल रहा होगा, वो एक परसेंट बढ़ के दस परसेंट आपका हो जाएगा। ये मिलता है आपको बेसिक पे का, ठीक है, इसमें कोई भी डाउट मत रहना। बेसिक पे जो आपकी होती है उसके ऊपर आपको हाउस रेंट allowance मिलता है, मकान किराया भत्ता, ठीक है, ये हो गया। आगे यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे नर्सिंग allowance यहाँ पे पच्चीस परसेंट बढ़ जाएगा, प्रोफेशनल अपडेट allowance बढ़ जाएगा पच्चीस परसेंट, क्वालिफिकेशन allowance पच्चीस परसेंट बढ़ेगा, क्वालिफिकेशन पे पच्चीस परसेंट बढ़ेगा, हॉलीडे मॉनेटरी कंपनसेशन पच्चीस परसेंट बढ़ेगा, unit certificate and charge certificate allowance artificers और मैकेनिशियंस नेवी में जो है वो यहाँ पे पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। और इसके अलावा यहाँ पे डेली अलाउंसेस जो होते हैं, जिसमें अगर आप कहीं भी बाहर जाते हो ऑफिस के वर्क से, सरकारी काम से, तो वहाँ पे आपको रहने का जो चार्ज है, आप जो यात्रा करते हैं उसका चार्ज है, और जो लमसम अमाउंट पे होता है वो जो है वो बढ़ जाएंगे पच्चीस परसेंट सभी, ठीक है। जितने के लिए आप ऑथराइज हो उतने में पच्चीस परसेंट का इजाफा हो जाएगा, ठीक है, डायरेक्टली, और कोई भी यहाँ पे चेंजेस नहीं है। टी ए ऑन ट्रांसफ़र, जब आपका ट्रांसफ़र होता है तब आपको जो पर किलोमीटर बारह से पचास रुपये जो मिलते थे वो भी पच्चीस परसेंट बढ़ जाएंगे, मिनिमम पंद्रह रुपये हो जाएंगे, ठीक है। तो ये देख लीजिए। ब्रीफ केस allowance बढ़ जाएगा पच्चीस परसेंट, कैंटीन allowance पच्चीस परसेंट, मैसिंग allowance पच्चीस percent, nuclear research plant support allowance पच्चीस परसेंट। तो ये सारे अलाउंसेज है, देख लीजिए आपको कौन सा मिल रहा है वो डायरेक्टली बढ़ जाएगा। पार्लियामेंट असिस्टेंट allowance बढ़ जाएगा पच्चीस परसेंट, स्पेशलिस्ट allowance बढ़ेगा पच्चीस percent, special allowance for child care for women with disabilities, ठीक है, ये बढ़ जाएगा पच्चीस परसेंट। ड्रेस allowance पच्चीस परसेंट बढ़ेगा, कंपोजिट पर्सनल मेंटेनेंस allowance पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। ड्रेस allowance जितना भी आपको अभी मिल रहा है उसमें डायरेक्ट पच्चीस परसेंट की वृद्धि होगी और कोई भी कैलकुलेशन नहीं है ज़्यादा।
टेरिटोरियल आर्मी allowance बढ़ेगा पच्चीस परसेंट, रिफ्रेशमेंट allowance पच्चीस percent, risk and hardship allowance for track maintenance, ठीक है, ये पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। ट्रैक मेंटेनेंस होते हैं रेलवे में, ठीक है। आगे यहाँ पे स्पेशल ट्रेन कंट्रोलर्स allowance पच्चीस परसेंट, कांस्टेंट अटेंडेंस allowance पच्चीस परसेंट, सियाचिन allowance पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। ये भी एक ध्यान देने योग्य बात है क्योंकि सियाचिन allowance काफ़ी ज़्यादा है और इसमें भी पच्चीस परसेंट का डायरेक्ट इजाफा होगा। आगे है flying allowance, Marcos chariot allowance और ये जो भी अलाउंसेज है ये सारे पच्चीस परसेंट बढ़ेंगे। देख लीजिए आपको कौन सा मिलता है कौन सा नहीं। इसके अलावा highly active field area allowance और C I ops allowance in field area ये सारे पच्चीस परसेंट बढ़ेंगे। Test pilot, flight test engineer allowance ये भी पच्चीस परसेंट बढ़ेंगे। तो ये है लिस्ट, काफ़ी लंबी है, देखते जाइए, वीडियो को स्किप मत करना। फील्ड एरिया allowance है, सी आई ऑप्स allowance है, ये सारे जो अलाउंसेज है ये डायरेक्टली पच्चीस परसेंट बढ़ जाएंगे अगर कोई भी आपको मिल रहा है तो। हाई एल्टीट्यूड allowance यहाँ पे पच्चीस परसेंट बढ़ेगा। हाई एल्टीट्यूड allowance की अलग अलग कैटेगरी है, उसके हिसाब से जो भी आपको मिल रहा है पच्चीस परसेंट डायरेक्ट बढ़ जाएगा। यहाँ पे टफ लोकेशन का जो allowance है वो पच्चीस परसेंट बढ़ जाएगा। और इसके अलावा कुछ अदर बेनिफिट्स है जो कि यहाँ पे आपको मिलेगा, जिसमें है ग्रेचुइटी। ग्रेचुइटी सेलिंग जो मैक्सिमम बीस लाख थी वो अब हो जाएगी पच्चीस लाख रुपए, हो जाएगी नहीं हो चुकी है क्योंकि डीए पचास प्रतिशत हो चुका है। तो इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन आपको नहीं रखना है। साथ ही यहाँ पे consolidated package for regulatory bodies, जो कि यहाँ पे साढ़े चार लाख रुपए पर मंथ फॉर चेयरपर्सन और चार लाख पर मंथ फॉर मेंबर्स, ये पच्चीस परसेंट बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपके बढ़ जाएंगे सारे अलाउंसेज। एक बार फिर से देख लीजिए आपको कौन सा allowance मिलता है। सभी में पच्चीस परसेंट का इजाफा दिया गया है, एचआरए को छोड़ के, एचआरए का परसेंटेज अलग है, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं आपको लिस्ट दिखा रहा हूँ, जो भी आपका allowance है वो देख लीजिए अभी कितना मिल रहा है, उसमें पच्चीस परसेंट का आप खुद ही कैलकुलेशन कर सकते हो। और ये बढ़ा हुआ आपको allowance मिलेगा जनवरी दो हज़ार चौबीस से, क्योंकि डीए इफेक्टिव हुआ है जनवरी दो हज़ार चौबीस से, तो डीए का arrear आपको मिलेगा, ठीक है। एक तो डीए का arrear आपको मिलेगा जनवरी से, ठीक है, जनवरी और फरवरी महीने का, और साथ ही जो भी allowance आपको इनमें से मिल रहा है उसका arrear भी आपको मिलेगा, ठीक है। Allowance का arrear आपको मिलेगा, साथ ही आपको जो एचआरए मिल रहा है उसका arrear आपको मिलेगा। तो इन तीन चीज़ों का arrear आपको डायरेक्टली मिलेगा। तो ये arrear आप अपना कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। डीए का कर लीजिए, डीए जो है उसमें चार प्रतिशत का इजाफा हुआ है, डीए का चार प्रतिशत के हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए। और allowance जो भी आपको इनमें से मिल रहा है ये लिस्ट देख ली होगी आपने, और उसमें पच्चीस परसेंट का इजाफा आप कर दीजिए और वो कैलकुलेट कर लीजिए उसका कितना arrear आपको बनता है दो महीने का। और साथ ही एचआरए, एचआरए आप जिस भी सिटी में हो जितना भी आपको अभी मिल रहा है प्रतिशत वो मैंने आपको बता दिया है, तीन दो और एक परसेंट की वृद्धि होगी, उतना आप कैलकुलेट करके दो महीने का आप देख लीजिए तो आपका टोटल arrear आ जाएगा। ठीक है, तो arrear आप बहुत ही आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो।
और साथ ही टीपीटी इस लिस्ट में नहीं है, जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपको रोज़ाना ऑफिस आने और जाने के लिए मिलता है वो यहाँ पे मेंशन नहीं है, तो उसमें किसी भी प्रकार का इजाफा नहीं होगा।
तो ये थी डीए के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन, जिसमें अलाउंसेस कितने बढ़ेंगे और कब बढ़ेंगे वो सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी डाउट अभी भी है तो comment बॉक्स में comment करिए, ठीक है, आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए जाएंगे। और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल DiGi InDIA को जरूर सब्सक्राइब कर लें।